हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं AutoCAD के एक नए कमांड के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इंसर्ट के बारे में। तो हमने प्रीवियस वीडियो में ब्लॉक कैसे क्रिएट करते हैं वो हमने देखा। अब वो जो क्रिएट किया हुआ ब्लॉक को हम कैसे इंसर्ट कर सकते हैं अपने ड्राइंग में, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है ब्लॉक पैनल में जिसका नाम है इंसर्ट। आप अगर, अगर इस पर क्लिक करोगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे नाम आ गया। अगर नाम नहीं आता तो आपने जो ब्लॉक क्रिएट किया है उसका आपको यहाँ पे नाम लिखना है। नाम लिख लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे इंसर्शन पॉइंट डालना है, ठीक है। तो स्पेसिफाई ऑन स्क्रीन, स्केल क्या रखना है वो भी आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। रोटेशन आपको रखना है या फिर उसको अगर इंचिस में से दूसरे डायमेंशन में कन्वर्ट करना है उसका फैक्टर भी आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। अगर आपको उसको एंगल देना है तो आप यहाँ पे एंगल भी दे सकते हैं, ठीक है। तो स्पेसिफाई ऑन स्क्रीन भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको एंगल नहीं देना पड़ेगा। अगर आपने स्पेसिफाई ऑन स्क्रीन किया तो जो भी वो स्क्रीन का है वो उसके हिसाब से आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने स्पेसिफाई ऑन स्क्रीन कर दिया है तो मुझे एक्स वाई जेड के कोऑर्डिनेट्स की ज़रूरत नहीं है। तो फिर मैं यहाँ पे अगर करूँगा ओके, तो मैंने जो यहाँ पे ब्लॉक तैयार किया था वो यहाँ पे आ गया। दूसरा चाहिए मुझे तो फिर से मैं करूँगा यहाँ पे ओके, दूसरा भी आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप बहुत सारे यहाँ पे ब्लॉक्स क्रिएट सॉरी इंसर्ट कर सकते हैं। अब मैं जब इंसर्ट में जाऊँगा तो मेरे पास एक और ऑप्शन है। देखिए अब समझ लीजिए कि मेरे पास जो पुरानी वाली ड्राइंग है उसमें मैंने एक ब्लॉक क्रिएट किया था, उसका मुझे नाम पता है, ठीक है। तो वो ब्लॉक मुझे यहाँ पे यूज़ करना है। तो मैं क्या करूँगा, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ब्राउज़ में जाऊँगा और जो ड्राइंग मैंने वो सिलेक्ट की थी वो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, जिसमें ब्लॉक रखा हुआ है। फिर ओके कर दूँगा। ओके करने के बाद मैं यहाँ पे फिर से ओके करूँगा और मुझे जहाँ पे वो रखना है वो यहाँ पे मैं रख दूँगा, ठीक है। तो वो ब्लॉक यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि मैंने कुछ रखा नहीं था तो इसलिए वो नहीं आएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप दूसरी ड्राइंग में से भी ब्लॉक को इंसर्ट कर सकते हैं। So thank you for watching.